दोस्तों, आप देख रहे हैं मौर्य जी न्यूज़ चैनल। आज हम बात करेंगे वोट लेने के लिए भाजपा केवल हिंदू हिंदू और मुस्लिम मुस्लिम की रट लगाती रहती है। हिंदुओं की बहुत बड़ी हितैषी बनती है और किन लोगों के लिए हितैषी बनती है, इस बात का आज हम खुलासा करेंगे कि किन लोगों के लिए ये काम करती है और किन लोगों के लिए भाजपा नहीं काम करती है, इस बात से पता चल जाएगा। दोस्तों, लखनऊ में कमलेश तिवारी की हत्या कर दी गई। उसके बाद उसके परिवार वालों की मांग पर उसके परिवार को आर्थिक मदद के लिए, आर्थिक मदद के साथ ही उसके पुत्र को सरकारी नौकरी देने की घोषणा उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार ने कर दिया है। लखनऊ में ही कुछ महीने पहले आधी रात को सड़क पर अय्याशी कर रहे विवेक तिवारी की हत्या हो गई तो उसके परिवार को 45 लाख की आर्थिक मदद के साथ ही उसकी पत्नी को बी ग्रुप की सरकारी नौकरी दी गई। लेकिन उसी तरह झांसी में पुष्पेंद्र यादव, बदायूं में ब्रजेश मौर्य, इलाहाबाद में पिंटू पटेल और आजमगढ़ में राजभर की हत्या कर दी गई और भी कई पिछड़े व दलितों की हत्या कर दी गई, लेकिन उनके परिवार को कोई भी मदद और परिवार के किसी सदस्य को नौकरी नहीं दी गई। और तो और उनके अंत्येष्टि में भी परिवार वालों को करने नहीं दिया गया। यही उस, यही असली चेहरा है दोस्तों। ये बताने की कोशिश कर रहा था चैनल के माध्यम से कि भाजपा सरकार अर्थात भाजपा पार्टी किन लोगों के लिए काम करती है, किन लोगों के लिए काम नहीं करती है। तो मैं कहना चाहता हूँ, ये केवल सवर्णों के लिए ही काम करती है, उन्हीं के लिए योजना बनाती है, उन्हीं के लिए काम करती है। ये आप इस जो हमने बताया इसी से ये पता चलता है केवल उन्हीं के लिए लाभ देना चाहती है, बाकी लोगों को बा, बाकी लोगों के लिए केवल हिंदू मुस्लिम लगा करके वोट लेती है। क्या हिंदू वही लोग हैं जिन लोगों के लिए भाजपा काम करती है? काम करने, लाभ पहुंचाने के लिए वो हिंदू हैं, बाकी वोट लेने के लिए सभी हिंदू हैं। दोस्तों, इस नियत से काम करती है, इस बात को समझना होगा सभी जो अपने को हिंदू मानते हैं और उन लोगों को के लिए क्या लाभ सरकार की तरफ से, भाजपा पार्टी की तरफ से मिल रही है, इस बात को भी ध्यान रखना चाहिए। आप क्या कहते हैं, कमेंट के माध्यम से बताएं। धन्यवाद।